हे एवरीवन, आज मैं दिखाऊंगी मटर कैसे, ग्रीन मटर कैसे स्टोर करते हैं। तो यहाँ मैंने चार किलो, पाँच किलो मटर छील के साफ़ कर लिया पहले से ही, धो के ड्राई कर लिया। यह आप प्रोसेसिंग थोड़ा आग पहले से तैयार करके रखना होगा। तो मटर पूरा कोशिश करें कि मटर जो है पूरा मैच्योर्ड हो तो अच्छा रहेगा। तो यह उबले हुए पानी में मैं दो दो चम्मच शक्कर, शुगर एंड एक चम्मच सॉल्ट डाल के उबले हुए पानी में दो मिनट इस मटर को रखूँगी। दो मिनट, ज़्यादा नहीं वरना पक जाएगी या फिर स्मेल भी आने लगेगा। ऐसे करने से मटर में जो कच्चे वाला स्मेल रहते हैं ये साल भर नहीं रहते। बस मैंने बंद बंद कर दिया दो मिनट के बाद। और फिर यह आपको पहले से प्रोसेसिंग करना पड़ेगा। ये ठंडा फ्रिज की पानी है और साथ में अगर ज़्यादा मटर हो तो आइस क्यूब डाल के, ताकि मटर एकदम से जल्दी से ठंडा हो जाए। तो यहाँ मेरा आइस क्यूब भी डाला और फ्रिज का पानी भी डाला और यहाँ गर्मा गर्म मटर मैं उधर ठंडा कर रही हूँ। पहले मैं क्या करती थी, ऐसे ही मटर मटर बाज़ार से ला ला के धो के रख देती थी। साल भर रहते थे, मगर उसमें एक उसमें एक तो स्मेल रहते थे ना, तो स्मेल से वजह से बाद में खाने में वो टेस्ट नहीं आते। तो ऐसे रखो तो साल भर के लिए आपका फ्रेश ग्रीन कलर वो जैसे कि तैसे रह जाएगा। तो फिर मैंने सर्च किया सर्च किया, सर्च करने के बाद लगा इस साल मैं ऐसे ही रख के देखती हूँ, मतलब कि अगले साल मैंने रखा था तो इस साल आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो फिर इसको ठंडा पानी से उठा उठा के पानी निकालना है। देखिए कितना हरे हरे कलर साल भर में रहेगा। और खूब मटर बाज़ार में आई है, सीजनल है ना, अभी से कच्चे वाला स्मेल चले गए। तो आप लोग स्टोर कीजिए और ये छोटी छोटी टिप्स फॉलो करके अगर स्टोर करें ना तो एकदम फ्रेश मटर सा, साल भर मिलेगा। और फिर यहाँ मैंने एक टावल रख दिया कि, कि थोड़ा थोड़ा ड्राई हो तो ना तो साल भर के लिए रखने में अच्छा होगा, फिर आइस ज़्यादा नहीं जमेगा। वैसे भी आप ऐसे ही रख सकते हो। तो देखिए कितना हरा हरा मटर है। आप लोग ज़रूर ये टिप्स फॉलो कीजिए। उबले हुए पानी में दो चम्मच शक्कर और एक चम्मच नमक डाल के दो मिनट बस गर्म पानी में डालना है। फिर एकदम चिल्ड वाटर में या फिर आइस वाटर में रख के इसको स्टोर करना है। फिर ऐसे जिपलॉक बैग में भी आप लोग रख सकते हो एंड या फिर डब्बा में भी रख सकते हो। योर कन्वीनियंट के हिसाब से कितना चाहिए कितना नहीं चाहिए, छोटा छोटा पाउच में भी रख सकते हो या फिर छोटा छोटा पाउच ज़्यादा बना के बड़ा सा एक कंटेनर में रख दो तो और भी सेम टाइम वो सेव हो जाता है, जगह सेव हो जाता है। तो साल भर के लिए मटर कैसे स्टोर करते हैं आज मेरे हुए में आप लोग ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा कितना हेल्पफुल रहा।
तो विदा ले रही हूँ मैं। Stay safe stay healthy stay connected अल्लाह हाफिज़। और हाँ ज़रूर आप लोग स्टोर कीजिए इस इस सीज़न में सस्ते भी मिलते हैं और अच्छी क्वालिटी भी मिलते हैं। और एकदम से छोटा छोटा जो मटर है ना वो हटा देना। तो विदा ले रही हूँ, अल्लाह हाफिज़।